नई दिल्ली चालू वित्त वर्ष ब्याज दरों में बढ़ोतरी के कारण Fixed deposit में निवेश करने वालों के लिए अच्छा साबित हुआ है। आरबीआई द्वारा लगातार छह बार रेपो रेट में बढ़ोतरी के बाद सभी बैंकों ने एफडी पर ब्याज दरों में वृद्धि की है। इस समय स्मॉल फाइनेंस बैंक, विदेशी बैंक और छोटे प्राइवेट बैंक तीन साल की अवधि के लिए एफडी पर सबसे ज्यादा ब्याज दर ऑफर कर रहे हैं। वहीं पब्लिक सेक्टर के बैंक इस मामले में पिछड़ गए हैं। बैंक बाजार बंक बाजार के मुताबिक तीन साल की अवधि के लिए एफडी पर टॉप दस बैंकों द्वारा दी जा रही औसत ब्याज दर सात दशमलव छह फीसदी है। आज हम यहाँ आपको तीन साल की अवधि के लिए एफडी पर टॉप दस बैंकों की ब्याज दर के बारे में बता रहे हैं। विदेशी बैंकों में ये सबसे आगे। एफडी पर सबसे ज्यादा ब्याज देने वाले विदेशी बैंकों में Deutsche Bank, IDFC First Bank, IndusInd Bank और इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक सबसे आगे है। ड्यूश बैंक तीन साल की अवधि के लिए एफडी पर सात दशमलव सात पाँच फीसदी की दर से ब्याज देता है। इसी तरह IDFC First Bank, IndusInd Bank और इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक भी तीन साल की अवधि वाली एफडी पर सात दशमलव सात पाँच फीसदी ब्याज दे रहे हैं। प्राइवेट बैंकों में कहाँ सबसे ज्यादा ब्याज? देश के प्राइवेट सेक्टर के बैंकों में आईडीएफसी फर्स्ट बैंक और इंडसइंड बैंक एफडी पर सबसे ज्यादा ब्याज दर ऑफर कर रहे हैं। इन बैंकों की एफडी में एक लाख रुपए का निवेश तीन साल में बढ़कर एक दशमलव दो छह लाख रुपए हो जाता है। डीसीबी बैंक तीन साल की अवधि वाली एफडी पर सात दशमलव छह शून्य फीसदी ब्याज देता है। इस बैंक की एफडी स्कीम में निवेश किए गए एक लाख रुपए तीन साल में बढ़कर एक दशमलव दो पाँच लाख रुपए हो जाएंगे। पब्लिक सेक्टर में यूनियन बैंक देता है ज्यादा ब्याज। देश में पब्लिक सेक्टर के प्रमुख बैंकों में Union Bank of India FD पर सबसे ज्यादा ब्याज दर ऑफर करता है। इस बैंक की एफडी पर ब्याज दर सात दशमलव तीन शून्य फीसदी है, जिसमें एक लाख रुपए का निवेश करने पर वह तीन साल में बढ़कर एक दशमलव दो चार लाख रुपए हो जाएगा। इसी तरह एफडी पर सबसे ज्यादा ब्याज देने वाले स्मॉल फाइनेंस बैंकों में Bandhan bank, City Union Bank और सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक आगे हैं। ये बैंक तीन साल की अवधि वाली एफडी पर सात दशमलव दो पाँच फीसदी ब्याज देते हैं।